क्रिकेट जगत से जोड़ी सबी खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारी यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन को भी दबाईए क्रिकेट की खबरे सबसे पहले पाने के लिए नमस्कार दोस्तू IPL 2019 का एक और रोमांचक मुकाबला दिनेस कार्तिक की कोलकता नाइट राइडर्स और विराट कोली की रॉयल चलेंजर्स बैंगलूर के भी छिला गया इस मुकाबले में बैंगलूर की टीम ने कोलकता की टीम को 10 रनों से हरा दिया इससे पहले बैंगलूर से मिले 213 रनों के लक्ष का पिछा करने उतरी कोलकता की सुरुवात बेहदी खराब रही पहला पावर प्ले खत्म होने तक कोलकता की टीम के टॉप ओर्डर के तीन बड़े बल्लेबाज पैवेलियन लॉड चुके थे लेकिन इसके बाद नितिस राना ने मोर्चा संभाला लेकिन उनका कोई भी मध्यकरम बल्लेबाज उनका साथ नहीं दे पाया इसके चलते कोलकता की टीम को आखरी 30 गेंदों पे 93 यानि की 93 रनों की आवशकता थी और क्रिस पर आंद्र रसल और नितिस राना की जोड़ी बल्लेबाजी कर रही थी एक समय सभी क्रिकेट प्रेमियों को ऐसा लग रहा था कि यह मुकाबला विराट कोली की टीम आसानी से जीच जाएगी कोली भी मैदान पर बेहदी ज्यादा खुस दिखाई दे रहे थे लेकिन उनको आगे आने वाला तूफान का कोई अंदाजा नहीं था दोस्तो आंदर रसल और नितिस राना ने पारी के 16 ओवर से बैंगलूर के हर एक गेंद को मैदान के बहार पहुचाना शुरू किया अब कोलकता की टीम को आखरी 3 ओवर में 61 रनों का नाम मुनकिन सा लक्ष हासिल करना था और गेंदबाजी डालने आए क्रिकेट इतियास के सबसे तेज गेंदबाज डेल स्टेन लेकिन इस ओवर में राना ने 18 रन निकाल कर कोलकता को और जित्स के पास लेकर आए उसके बाद रसल ने पारी के 19 ओवर में 19 रन बना कर अपना अर्थ सतक भी पूरा किया अब कोलकता को आखरी 6 गेंदों में 24 रन की आवशकता थी लेकिन आखरी ओवर में रसल और राना मिलकर यह लक्स नहीं बना पाए और कोलकता की टीम इस मुकाबले में हार गई इस से पहले कोलकता ने टोस जित कर बैंगलूर को पहले बल्लेबाजी के लिए आवंतरित किया पहले बल्लेबाजी करने आए बैंगलूर की सुरुआत लाजवाब रही इस मुकाबले में खुद कप्तान कोहली ने कप्तानी पारी खेल कर सभी बेंगलूरू के फैंस का दिल जित लिया विराट कोहली ने इस मुकाबले में केवल 58 गेंदो पर 100 रनों की तूफानी पारी खेली उनके साथ मिलकर मोहिन अली ने भी 38 पारी खेल कर बेंगलूरु का स्कोर 200 के पार पहुचाया मोहिन अली ने इस मुकाबले में 28 गेंदो पर 235 की स्ट्राइक रेट से 66 रनों की हैरत अंगेज कर देने वाली पारी खेली विराट कोली और मोहिन अली की तूफ़ानी पारी की मदस्ते बेंगलूरु की टीम 213 रनों का विशाल लक्स कोलकता की टीम को देने में सफल रही